इनको नहीं मालूम होगा कि पर्शिक्षन सीविर कैसा होता है मैंने अब तक के टोटल मिला करके दो पर्शिक्षन सीविर मैंने अटेंड किये हैं ऐसा पर्शिक्षन जेन दरमका ऐसा कोई पर्शिक्षन सीविर आपने कभी देखा नहीं होगा एक बार तो जरूर जरूर दे निवेदन है कि इस शिविर में जरूर जरूर पधार है क्यों क्योंकि हमें अपने आत्मा का कल्यान करना है तिक शिविर ही द्वार है चन्द पंक्तियों से मैं अभी कुछ कहना चाहूंगा यदि हम को आतम का करना जो उधार है शिविर एक द्वार है जो भी शिविर में आता है ग्यान ध्यान कर पाता ना आने वाला भी बाद में है पच्छताता अवसर है ये अपनाने का जीवन में संस्कार है शिविर एक द्वार है शिविर एक द्वार है हमें आसा ही नहीं पूर विश्वास है कि यहां बैठे जितने भी लोग है वो तो शिविर में आएगी लेकिन जो यहां पर नहीं है वो भी शिविर में आएंगे